यूँ तो प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को कई तरह के नए नए एहसास होते हैं और कई सारे ऐसे परिवर्तन होते हैं जो पहले की अपेक्षा अभी आपको एक नया अनुभव भी कराते हैं। इसी तरह के चार लक्षण जो कि आपको प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान अगर आपको नजर आ रहे हैं तो इनसे आप घर में लड़का या लड़की होने का काफी हद तक अनुमान लगा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहां पर आज का वीडियो एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही ज्यादा स्पेशल होने वाला है, खास होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम आपकी प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही यानी कि आपकी पहली तिमाही पहले तीन महीने खत्म हो चुके हैं और आपके चौथा, पांचवा या छठवां महीना अभी लगने वाला है। तो इस दौरान आपकी ब्रेस्ट में कुछ खास बदलाव आते हैं जो कि गर्भ में लड़का होने पर अलग और लड़की होने पर अलग महसूस होती हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपकी प्रेगनेंसी की अभी दूसरी तिमाही लगी है तो इन बदलावों को समझकर आप भी बिना किसी ultrasound या सोनोग्राफी की मदद लिए हुए घर बैठे पता कर सकते हैं कि आपके घर में आने वाला जो नन्हा मेहमान है वो लड़का होगा या लड़की होगी। इन सिम्टम्स को जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें और ऐसी ही नई नई इंफॉर्मेटिव वीडियोज पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से आपकी ब्रेस्ट में आ रहे इन तीन बदलावों के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहती हूँ, जो कि मैंने पहले भी अपने सारे वीडियोज में बताया है कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के गर्भ में पल रहे बच्चे का लिंग परीक्षण करना कानूनन अपराध है। अगर आप ऐसा करते हैं या करवाते हैं तो आपको, आपके डॉक्टर और आपके हॉस्पिटल तीनों को ही सजा हो सकती है। इसीलिए फ्रेंड्स आप ऐसा कोई काम ना करें। मैं आज के वीडियो में अपने खुद के अनुभव पर आधारित आपको ऐसे तीन बदलावों के बारे में बताने वाली हूँ जो कि आपकी ब्रेस्ट में दूसरी तिमाही के दौरान आती है। और इन तीन लक्षणों को अपने शरीर में समझकर आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके घर में पल रहा शिशु लड़का है या लड़की है। वैसे तो ये जो सिम्टम्स मैं आपको बताने वाली हूँ ये आपके शरीर में आ रहे बदलाव है जिनका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स पुराने जमाने से जब हमारी दाई माँ डिलीवरी करवाया करती थी तो वो प्रेग्नेंट महिलाओं के शरीर में आ रहे इन्हीं कुछ बदलावों को देखकर बता दिया करती थी कि आपके घर में पल रहा शिशु लड़का होगा या लड़की। और ये जो अनुमान है वो 99% सटीक साबित भी होते हैं। एक परसेंट में ये कई सारी महिलाओं के प्रेगनेंसी में अपोजिट भी हो जाते हैं और गलत भी हो जाते हैं, लेकिन 99% महिलाओं के केस में एकदम सही साबित भी होते हैं। क्योंकि प्रेगनेंसी के जो सिम्टम्स होते हैं वो जिस तरह से आपकी बॉडी अलग होती है तो प्रेगनेंसी के सिम्टम्स भी अलग अलग होते हैं। ऐसा नहीं है कि ये तीन बदलाव मैं आपको बता रही हूँ तो ये तीनों के तीनों डिटो आपको अपने शरीर में नजर आने लग जाए। इनमें से अगर कोई भी एक बदलाव आपको नजर आ रहा है तो ये गर्भ में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण भी हो सकता है। इसीलिए प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही के दौरान अपनी ब्रेस्ट में इन तीन बदलावों को आपको जरूर देखना है और समझना है।
सबसे
पहला बदलाव जो आपकी निपल्स में आता है, तो देखिए जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही शुरू हो जाती है तो इस समय तक आते आते आपके गर्भ में जो बच्चा पल रहा है उसका आकार थोड़ा बड़ा हो जाता है। इस समय तक उसके जो जननांग हैं वो भी डेवलप हो जाते हैं। तो इस दौरान पहली तिमाही की अपेक्षा अभी आपको कुछ अलग बदलाव महसूस हो सकते हैं। इस दौरान आप देखेंगे कि आपकी ब्रेस्ट की जो निपल्स है और उसके आसपास का जो एरिया है जिसे एरियोला के नाम से जाना जाता है, ये जो क्षेत्र एरिया है वो आपको पहले की अपेक्षा एकदम डार्क चॉकलेटी या एकदम से काला काला नजर आ रहा है, तो समझ जाइए कि आपके घर में पल रहा जो शिशु है वो हंड्रेड परसेंट लड़का होने वाला है। और अगर ये जो आपके निपल्स का रंग था वो पहले काला था लेकिन अभी ये हल्का लाइट होता जा रहा है, यानी कि स्किन कलर का होता जा रहा है, तो इसे गर्भ में लड़की होने की तरफ इशारा माना जाता है। दूसरा बदलाव जो कि आपकी ब्रेस्ट में आता है वो ये है कि प्रेगनेंसी की दूसरी तिमाही आते आते आपकी ब्रेस्ट का साइज बढ़ जाता है। कई सारी महिलाएं देखती हैं कि कई सारी महिलाओं के लेफ्ट साइड यानी दाईं तरफ का ब्रेस्ट ज्यादा भारी हो जाता है, कई सारी महिलाओं के बाईं साइड का जो ब्रेस्ट है वो ज्यादा भारी हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, ऐसे कई सारे सवाल आपके मन में आ सकते हैं। तो देखिए ऐसा इसीलिए होता है कि आपके घर में पल रहा जो बच्चा अगर लड़का है तो वो क्या है कि आपके पेट के दाईं तरफ होता है और लड़की जो होती है वो आपके पेट के बाईं तरफ होती है। तो अगर लड़का होने के चांसेस होते हैं तो आपका जो बच्चा होता है वो राइट साइड में होता है, तो राइट साइड यानी दाईं हाथ की तरफ का जो ब्रेस्ट है वो आपका भारी हो जाता है। अगर दूसरी तिमाही के दौरान आपको ऐसा लग रहा है कि आपके दाएं हाथ की तरफ का जो ब्रेस्ट है वो बाएं हाथ की तरफ की ब्रेस्ट की अपेक्षा ज्यादा भारी हो गया है, तो इसे गर्भ में लड़का होने की तरफ इशारा माना जाता है। और अगर आपके बाईं तरफ हाथ वाला जो ब्रेस्ट है वो ज्यादा हैवी हो गया है और दाईं तरफ का कम है, तो इसे गर्भ में लड़की होने का सबसे सटीक इशारा माना जाता है। तीसरा बदलाव जो आपकी ब्रेस्ट में आता है वो है ब्रेस्ट में दर्द होना। जी हाँ फ्रेंड्स, ये तो प्रेगनेंसी के शुरुआती महीनों में भी आपको अपनी ब्रेस्ट में दर्द, चुभने जैसा दर्द, झंझनाहट, छुआ नहीं जाता है, सूजन सी आ जाती है, ऐसे कई सारे बदलाव महसूस हो सकती हैं। लेकिन जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी की जर्नी आगे बढ़ती है तो आपके ब्रेस्ट में ये जो दर्द हो रहा होता है वो हार्मोन्स चेंज होने की वजह से होता है और ये ठीक हो जाता है। लेकिन अगर ऐसा आपको दूसरी और तीसरी तिमाही के दौरान भी हो रहा है, यानी कि शुरुआती प्रेगनेंसी से ही आपको अपनी ब्रेस्ट में दर्द हो रहा है, छुआ नहीं जाता है, ब्रेस्ट बहुत भारी हो गई है, लटके लटके से ब्रेस्ट हो गए हैं, तो फ्रेंड्स इसे भी गर्भ में लड़का होने की तरफ इशारा माना जाता है।
चौथा बदलाव है आपकी ब्रेस्ट से दूध का रिसाव होना। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान कई सारी महिलाएं जो मुझे कमेंट करके बोलती हैं, मैम हमारी ब्रेस्ट से दूध जैसे तरल पदार्थ का रिसाव हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है और ये किस बात का संकेत होता है। वैसे तो देखिए, अगर ऐसा आपके साथ दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान हो रहा है तो ये आपके बच्चे के लिए आपके ब्रेस्ट में दूध बनने की तैयारी होती है, यानी कि आपके ब्रेस्ट में दूध बनना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से कई बार कुछ महिलाओं की ब्रेस्ट से ये रिसाव होना शुरू हो जाता है। लेकिन पुराने जमाने से जब हमारी दाई माँ इन बदलावों को देखती थी तो उनके अनुसार ऐसा माना जाता है कि ऐसा बदलाव प्रत्येक महिला की प्रेगनेंसी में नहीं होता, यानी कि प्रत्येक महिला को ऐसा कोई बदलाव नजर नहीं आता है। ये बदलाव उन्हीं महिलाओं को नजर आता है जिनके घर में लड़का होता है। तो अगर प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान आपकी ब्रेस्ट से तरल पदार्थ, दूध जैसा तरल पदार्थ रिस रहा है, इसका रिसाव हो रहा है, तो फ्रेंड्स इसे भी घर में लड़का होने का सबसे सटीक लक्षण माना जाता है। तो फ्रेंड्स ये है वो चार बदलाव जो कि आपको प्रेगनेंसी की दूसरी या तीसरी तिमाही के दौरान अपने शरीर में नजर आ सकती हैं, जो कि हमारे खुद के अनुभव पर आधारित है। हालांकि इनका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, लेकिन ये जो बदलाव है वो आपकी प्रेगनेंसी में एकदम सही साबित भी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स इन्हीं कई सारे बदलावों को देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपके घर में आने वाला जो नन्हा मेहमान है वो लड़का होगा या लड़की। इसके अलावा आगे वीडियो में हम आपके शरीर में आ रहे ऐसे कई सारे और भी बदलावों के बारे में जानेंगे। अगर प्रेगनेंसी में आपके शरीर में इनके अलावा भी कोई और बदलाव आपको नजर आ रहा है तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं। और अगर आपको प्रेगनेंसी में किसी भी तरह का हेल्थ इश्यू हो रहा है, जैसे कि आपको खून की कमी आ गई है, या फिर आपको घबराहट ज्यादा होती है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, या फिर आपको और कोई दिक्कत आ रही है जिसके लिए आप कोई घरेलू उपाय चाहती हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। मैं इसके लिए आपको बहुत ही नेचुरल तरीके से आपके ब्लड बढ़ाने, हीमोग्लोबिन बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छी टिप्स बताऊंगी। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अपने लिए यूजफुल लगता है, पसंद आता है, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, आपके आसपास रहने वाली जो भी प्रेग्नेंट महिलाएं उनको शेयर करना ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोज आपको हर रोज प्राप्त होती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।